हे गाइस, तो देखो अब हम लोग शुरू करेंगे त्रिविमीय ज्यामिति, ठीक। तो यहाँ पर यानी आज हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 11.1 के सवालों को, ठीक। तो यहाँ पर इस प्रश्नावली को वैसे समझने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें चलो ये बता देता हूँ। वैसे तो इसमें इस चैप्टर का यानी कि जो थ्री डी आपका है, जिसको बोलते हैं थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री, ठीक। तो ये जो थ्री डी यानी त्रिविमीय ज्यामिति है, इसमें समझने के लिए बहुत कुछ है, बट एक साथ मैं आपको सब कुछ नहीं बताऊंगा। अगर बता दूंगा तो वैसे भी आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक। तो इसलिए मैं उतना ही आपको बताने की कोशिश करूंगा जितना आपको समझ में आ जाए, यानी जितना आप याद रख सको। बाकी बताने के लिए तो बहुत कुछ है, ठीक। तो देखो यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि किसी रेखा के दिक्कोज्या, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको समझना है कि दिक्कोज्या क्या होते हैं। तो दिक्कोज्या यहाँ पर जो होते हैं एल एम एन, ये होते हैं दिक्कोज्या, और इनकी जो वैल्यू होता है वो यहाँ पर क्या होता है, देखो एल बराबर होता है कॉस अल्फा होता है, और उसके बाद में एम बराबर में होता है कॉस बीटा होता है, और एन बराबर होता है कॉस गामा होता है। और उसके बाद यहाँ पर एल स्क्वायर और प्लस में एम स्क्वायर और प्लस में अगर हम एन स्क्वायर कर दें तो इसका वैल्यू कितना आ जाता है, एक आता है, ठीक। तो ये संबंध भी आप यहाँ पर याद रखना है। और यहाँ पर अगर देखो एल बराबर क्या होता है, कॉस अल्फा होता है, तो आप यहाँ पर इसको ऐसे भी लिख सकते हो, यानी कॉस स्क्वायर अल्फा और प्लस में इसके स्थान पर देखो कॉस बीटा होता है, तो आप इसको ऐसे भी एक सूत्र बना सकते हो, कॉस स्क्वायर बीटा प्लस में कॉस स्क्वायर गामा बराबर एक, इसके भी बराबर एक लिख सकते हो, ठीक। तो ये वाला आप याद रखना, ठीक, ये आपका बहुत काम आएगा। अभी बस नॉर्मल सा सूत्र समझे समझते चलिए और उसके बाद सवाल आगे कैसे लगाना वो चीज़ मैं आपको बता दूंगा। तो चलो अब देखते हैं दिक अनुपात, ठीक। किसी रेखा के जो दिक अनुपात होते हैं वो क्या होते हैं। तो देखो यहाँ पर जो दिक अनुपात होते हैं, दिक अनुपात, ठीक। तो दिक अनुपात जो होते हैं आ, वो मतलब नॉर्मल से जैसे देखो आ, जैसे कि यहाँ पर कोई बिंदु है, एक बिंदु यहाँ पर ये है और इसको आप मान लो यहाँ पर ये यक्स वन है, वाई वन है, जेड वन है, ठीक। और एक दूसरा बिंदु यहाँ पर है यक्स टू, वाई टू और जेड टू, ठीक। तो इन दोनों बिंदुओं से होकर जाने वाली ये जो रेखा है, अगर पूछ लिया जाए कि इस रेखा के जो रेखा जा रहा है, इन दोनों बिंदुओं से होकर जो जा रहा है, इस रेखा के अगर आपको दिक अनुपात पूछ लिया जाए तो कैसे निकालना है, तो आपको निकाल लेना है। देखो यहाँ पर यक्स टू में से यक्स वन को आपको घटा देना है, ठीक। तो x two minus x one हो जाएगा, ये एक हो जाएगा, और उसके बाद दूसरा हो जाएगा y two minus y one हो जाएगा, और तीसरा हो जाएगा z two minus z one, ठीक। तो मतलब इधर वाले से इधर वाले को घटा देना, ठीक, ये हो जाएगा जेड वन। तो ये हो जाएंगे हमारे दिक अनुपात, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका दिक अनुपात। तो ये तो मतलब कि जब आपको दो बिंदु दिए गए हों और उसके दिक अनुपात पूछा जाए, यानी उससे होकर जाने वाली जो रेखा है उस अगर उसके दिक अनुपात पूछा जाए तो ऐसे आपको निकाल लेना, ठीक। अब यहाँ पर एक और होता है कि जैसे कि देखो अब यहाँ यहाँ पर देखो जैसे कि आपको दिक अनुपात सवाल में दे दिया गया, ठीक, और आपसे पूछ लिया जाए कि दिक कोज्या बताओ, तब आप क्या करेंगे, तो देखो जैसे कि मान लो यहाँ पर, मान लो यहाँ पर जो कोई रेखा है, यानी किसी रेखा के जो दिक्कोज्या है, दिक्कोज्या वो एल, एम और एन है, तथा जो दिक अनुपात है, दिक अनुपात, अगर दिक अनुपात और यहाँ पर दिक अनुपात मान लो ए है, बी है और सी है, तो तो इन दोनों में जो संबंध होता है वो क्या होता है? तो देखो यहाँ पर क्या होता है, तो वो देखो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये जो एल है इसको आपको इसके बटा कर देना, ठीक, यानी आपको इसको ऐसे लिखना है एल बटे में ए, ये संबंध होता है, ठीक, बराबर में आपको लिखना है एम बटे में बी, ठीक, तो एम बटे में बी लिखना है बराबर, और यहाँ पर लिखा है एन बटे में आपको लिखना है एन बटे में सी, और इन सबको कर देना है के के बराबर, ठीक। तो ये संबंध होता है दिक्कोज्या और दिक अनुपात में, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो आ, इस के को आपको एक बार इसके बराबर लिखना है, एक बार इसके बराबर लिखना है, एक बार इसके बराबर लिखना है, ठीक। तो जब हम लोग यहाँ पर एल बटे में ए इसको जब इसके बराबर करेंगे तो ये हो जाएगा, उसके बाद एम बटे में बी जब यानी इसको इसके बराबर करेंगे तो ये हो जाएगा, और उसके बाद एन बटे में सी इसके बराबर करेंगे तो ये हो जाएगा, ठीक। तो यानी इसका मतलब ही हुआ कि एक ये इस यानी एल वाले बराबर भी है और एम वाले के बराबर भी है, एन वाले के बराबर भी है, ठीक, ये हो जाएगा। तो यहाँ से देखो इसको तिर्यक गुणा करेंगे तो एल बराबर कितना हो जाएगा, ए और के हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा एम बराबर में तिर्यक गुणा करना, ठीक, बी के हो जाएगा, और यहाँ पर एन बराबर में सी के हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हमें एक पता है क्या होता है, एल स्क्वायर प्लस में एम स्क्वायर प्लस में एन स्क्वायर बराबर क्या होता है, एक होता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एल के स्थान पर यहाँ पर रख सकते हैं, यानी ए के रख सकते हैं, इसका स्क्वायर कर देंगे प्लस में इसके स्थान पर यानी एम के स्थान पर हम लोग इसको रख सकते हैं, एन के स्थान पर हम लोग इसको रख देंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा एम, सॉरी यहाँ पर बी के हो जाएगा, इसका स्क्वायर प्लस में यहाँ पर हो जाएगा सी के और इसका होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, बराबर में एक लिख देना, ठीक। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे इसका स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर और ये के स्क्वायर बन जाएगा, ये बी स्क्वायर के स्क्वायर बन जाएगा, ये सी स्क्वायर के स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बन जाएगा ए स्क्वायर के स्क्वायर प्लस में वी स्क्वायर के स्क्वायर और प्लस में सी स्क्वायर के स्क्वायर बराबर का एक हो जाएगा, ठीक। अब देखो इसमें भी के स्क्वायर मिल रहा है, इसमें भी के स्क्वायर मिल रहा है, इसमें भी के स्क्वायर मिल रहा है, तो सब में कॉमा है तो हम लोग यहाँ पर के स्क्वायर कॉमा ले लेंगे, ठीक। तो देखो यहाँ पर हमने कॉमा ले लिया के स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो ये गुणा में है तो इसको हम लोग इधर भेज सकते हैं, किसमें हो जाएगा, ये भाग में हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर बराबर में हो जाएगा एक बटे में ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर, ठीक। वो स्क्वायर है, इसको अगर हम इसको हम लोग इधर भेज देंगे तो ये अंडर रूट बन जाएगा, तो यानी के बराबर कितना हो जाएगा, के बराबर हो जाएगा पूरे का अंडर रूट हो जाएगा और एक बटे में ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर, ठीक। तो एक का अंडर रूट यानी एक ही होता है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं अंडर रूट में ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर, ठीक। तो ये के का वैल्यू आ गया, कितना आ गया, ये आ गया, ठीक। अब देखो एल बराबर क्या था, एल बराबर था ए के था, और एम बराबर क्या था, बी के था, और उसके बाद एन बराबर क्या था, सी के था। अब हम लोग के के स्थान पर इस वैल्यू को रख देंगे, ठीक। तो यानी एल बराबर कितना हो जाएगा, ए, और इसके बाद इंटू में एक बटे में ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर, और इसी तरीके से एम बराबर हो जाएगा बी गुणे में के के स्थान पर हमें क्या लिखना है, जो अभी वैल्यू हमने निकाला, ठीक, A square plus B square plus में सी स्क्वायर। इसी तरीके से एन बराबर हो जाएगा सी गुणे में एक बटे में A square plus B square plus C square हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल के एन एल यानी कि यहाँ पर ए, ए के एन ए हो जाएगा मतलब, ठीक। तो ये हो जाएगा ए बटे में यहाँ पर हो जाएगा A square plus B square plus C square, और यहाँ पर हो जाएगा एम बराबर में बी बटे में यहाँ पर हो जाएगा हमारा A square plus B square plus में सी स्क्वायर, और ये हो जाएगा एन बराबर में सी बटे में A square plus B square plus में सी स्क्वायर, ठीक। अब देखो ये आ गया हमारा एल और एम और एन, ठीक, ये हमारे एक तरफ से कह सकते हो सूत्र आ गया, ठीक। अब एक बात समझो, यहाँ पर अगर यहाँ पर ए और यहाँ पर ये ए, ये बी, ये सी, ये सब क्या है, ए बी ये सी जो दिख रहे हैं आपको, ये क्या है, ये आपके दिक अनुपात हैं, और ये जो एल है, एम है, एन है, ये क्या है, दिक्कोज्या है, याद रखना, ठीक। एल एम एन क्या होते हैं, दिक्कोज्या होते हैं, और ए बी सी ये क्या है, यहाँ पर दिक अनुपात है। अब एक बात समझो, यहाँ पर अगर आपके सवाल में मान लो कि दिक्कोज्या दिया है, अगर आपसे दिक अनुपात निकल रहा है, बोल रहा है कि दिक अनुपात बताओ, वैसे तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो आपके सवाल में आपको कैसे सवाल मिलेंगे, आपको दिक अनुपात दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि आप बताओ दिक कोज्या क्या होंगे, ठीक। हकीकत में बता रहे हैं, सभी सवाल आपको ऐसे ही मिलेंगे, अधिकतर आपको सवाल ऐसे मिलेंगे जिनमें यही कहा जाएगा, ठीक। सब में दिक्कोज्या आपको निकालना पड़ेगा, आपको दे दिया जाएगा कि दिक अनुपात इतना इतना है और उसके बाद आप दिक्कोज्या फिर बताइए, ठीक। तो अभी ऐसे सवाल मिलेंगे, इसलिए मैंने आपको ये सूत्र बता दिया, ठीक। तो जितना मैं आपको बता रहा हूँ बस इतना ही आपको आ, मतलब ध्यान देना है, याद रखना है, ये सब सूत्र आप याद रख लीजिए, ठीक। याद क्या रखना है आपको, याद इतना रखना है बस, और ये जो पूरा ये जो कहानी है ना, ये सब कुछ नहीं करना, ठीक। आपको बस इतना याद रखना है कि दिक अनुपात और दिक्कोज्या में यही संबंध होता है कि L बराबर में A बटे में A square B square plus C square होता है, और ए बी सी ये जो दिख रहे हैं आपको ये सब क्या है, दिक अनुपात है, ठीक। और दिक्कोज्या निकालना हो तो सिंपल सा, अगर जैसे कि मान लो कि ए के स्थान पर मान लो दो दिया हो, बी के स्थान मान लो तीन ही दिया हो और सी के स्थान मान लो चार दिया हुआ है, ठीक। तो आपको कैसे अगर दिक यानी कि ये दिक अनुपात है, बोल दिया जाए कि दो तीन चार ये दिक अनुपात है किसी रेखा के, तो आपको दिक कोज्या निकालना है, तो आप सीधा एल बराबर लिखोगे, यहाँ पर जो इसका वैल्यू होगा, जो इसका वैल्यू होगा, सबको रख कर हल कर लेना, बस आ जाएगा आपका दिक कोज्या, ठीक। तो ऐसे होगा, ठीक। अभी आपने यहाँ पर देखा था, एक चीज़ और समझ लो यहाँ पर, आ, समझने वाली यहाँ पर बात यह है कि दिक दिक कोज्या यहाँ पर क्या है, आपके दिक कोज्या यहाँ पर है एल एम और एन, ये क्या है, दिक कोज्या है, तथा दिक अनुपात यहाँ पर क्या है, दिक अनुपात, ठीक। तो यहाँ पर जो दिक अनुपात है ए बी सी, ये आपके दिक अनुपात, ठीक। इन दोनों में एक संबंध, ये जो इन दोनों में संबंध क्या होता है, एल बटे में ए बराबर में आ, यहाँ पर एम बटे में बी और एन बटे में सी होता है, ठीक। यहीं पर एक चीज और समझ लो, ये जो होता है ये बराबर होता है इसके अंडर रूट लगाओ, यहाँ पर क्या है एल स्क्वायर, इसका स्क्वायर कर दो, इसका स्क्वायर कर दो, ठीक, और सबको जोड़ दो, ठीक, और प्लस में इसका स्क्वायर कर दो, सबको जोड़ दो बटे में। इसी तरीके से आपको नीचे भी करना है, ठीक। यहाँ पर इसका स्क्वायर कर दो, प्लस में इसका स्क्वायर करके लिख दो और प्लस में इसका स्क्वायर करके लिख दो, ठीक। मतलब इस चीज को आप इसके बराबर लिख सकते हो, ठीक, मतलब इसके बराबर होता है, ठीक, समझ रहे हो ना। मतलब ये जो सब होता है के के स्थान पर आप इन सबको भी लिख सकते हो, ठीक। तो देखो यहाँ पर क्या है, इसके स्थान पर एक ही होता है, अभी सूत्र हमने पढ़ा था, तो एक और अंडर रूट जो लगा है, अंडर रूट एक का अंडर रूट क्या होता है, एक ही होता है, तो यानी आप इसको लिख सकते हो एक बटे में यहाँ पर A square plus B square और प्लस सी स्क्वायर, ठीक। देखो इसको आप ध्यान में रखना कि जब ऐसे लिखा होता है एल बटे में एम बटे में बी और मान लो कि एन बटे में सी लिखा है, तो इसको आपको कैसे लिखना है, ऐसे लिखना है, ठीक। अंडर रूट लगा दो, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर और बटे में नीचे जो लिखा हो इसका स्क्वायर करके लिखना है, आप, आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। इसे इसलिए बता रहे हैं क्योंकि अभी सवाल आगे आएंगे और अगर डायरेक्ट हम कर देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए हम आपको पहले ही बता दे रहे हैं कि ये ऐसे ऐसे होता है, ठीक। एक चीज़ और समझ लो कि देखो अगर किसी सदिश के आपसे दिक कोज्या पूछा जाए तो वो एल बराबर क्या हो जाएगा, मतलब बटे में A square plus B square plus में सी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। ऐसे नॉर्मली आपको बताना है, ठीक। और m बराबर में क्या हो जाता है, आ, मतलब b बटे में under root A square plus में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर और n बराबर में c बटे में under root A square plus B square plus में सी स्क्वायर, ठीक। और यहाँ पर अगर आपसे रेखा के दिक अनुपात के दिया जाए, रेखा के दिक अनुपात, ठीक, बात, ठीक। तो इसको आपको ऐसे लिखना है, एल बराबर में प्लस माइनस रहेगा वही सूत्र, ठीक। तो प्लस माइनस इसमें लगा देना, ठीक, प्लस में सी स्क्वायर, इसी तरीके से इसके आगे प्लस माइनस, इसके आगे प्लस माइनस, ठीक। तो यहाँ पर प्लस माइनस बी बटे में under root A square plus B square और प्लस में सी स्क्वायर, ठीक। इसी तरीके से तीसरा हो जाएगा प्लस माइनस, यहाँ पर हो जाएगा under root A square plus B square plus में सी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। तो ये होते हैं और ये होता है सदिश के, ठीक। एक चीज़ यहाँ पर और समझ लो कि जैसे कि मान लो दो रेखा दिए गए हैं और उनके बीच का कोण क्या होता है, ठीक। दो रेखाओं के बीच का कोण, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं दो रेखाओं, दो रेखाओं के बीच कोण, ठीक, के बीच कोण। तो दो रेखाओं के बीच कोण क्या होता है, कॉस थीटा बराबर में यहाँ पर ए कैप डॉट में बी कैप का मॉड और बटे में mod of A cap mod of B cap, ठीक, ये होता है। और मान लो कि यहाँ पर मान लो ए कैप बराबर क्या है और यहाँ पर ए कैप बराबर क्या होता है, एल आई कैप होता है प्लस में एम जे कैप होता है और प्लस में एन के कैप होता है, ठीक। और बी कैप बराबर क्या होता है, बी कैप बराबर इसको एल वन मान लो, इसको एम वन और इसको एन वन, ठीक। और बी कैप बराबर होता है L two I cap plus में N two M two J cap और प्लस में एन टू के कैप, ठीक। तो अगर यहाँ पर ये है तो अगर हम लोग यहाँ पर रखेंगे, जब यहाँ पर रखेंगे तो यहाँ पर इसका जो वैल्यू आ जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो ये कॉस थीटा फिर हो जाएगा कॉस थीटा, देखो इसको इससे करेंगे तो यहाँ पर देखो इस यहाँ पर हो जाएगा वन और एल टू हो जाएगा, गुणा करेंगे आपस में, ठीक। तो और आई कैप डॉट में आई कैप की मतलब कि आई कैप और डॉट में आई कैप का वैल्यू क्या होता है, एक होता है, तो यानी इसके स्थान पर एक हो जाएगा, तो यानी ये सूत्र बन जाएगा आपका mod of L one into में एल टू, और इसी तरीके से इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एम वन एम टू हो जाता है प्लस में एन वन एन टू हो जाता है, ठीक। तो ये एक सूत्र ये भी लिख सकते हो, ठीक, चाहे आप इसको लिखो चाहे इसको लिखो, ठीक। तो यानी कॉस थीटा बराबर ये भी होता है, ठीक। चलो अच्छा बस करते हैं, आप सीधा प्रश्नावली सवाल लगाते हैं, ठीक, प्रश्नावली सवाल, क्योंकि वैसे तो अभी अभी और बहुत सी चीज़ें हैं आपको बताने के लिए, बट अभी इस प्रश्नावली में बस इतना ही काम आएगा, बाकी जो काम आएगा वो हम आपको आगे बता देंगे। अब अगर एक साथ बता भी देंगे तो आपको वैसे भी याद नहीं रहेगा, ठीक, आप भूल जाएंगे, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके पढ़िए तो ज़्यादा सही है। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्नावली 11.1 के सवालों को।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो देखो ये है हमारा प्रश्नावली 10.11 और यहाँ पर जो पहला सवाल है वो यहाँ पर लिखा है, एक रेखा यक्स वाई तथा जेड अक्ष की धनात्मक दिशा के साथ क्रमशः 90 अंश, 60 अंश तथा 30 अंश के कोण बनाती है, तो रेखा की दिक् कोज्याएं ज्ञात कीजिए, ठीक। यानी आपसे पूछ क्या रहा सवाल, यहाँ पर एल एम एन इनकी वैल्यू पूछ रहा, ठीक। तो यहाँ पर और कोण जो दिया गया है यानी अल्फा बीटा गामा, इनकी वैल्यू क्या है, 90 अंश, 60 अंश और यानी कि 30 अंश है, ठीक। तो एल बराबर क्या होता है, एल बराबर होता है कॉस अल्फा होता है। तो यहाँ पर जो अल्फा का वैल्यू कितना है, 90 दिया हुआ है, ठीक। यानी यक्स अक्ष के साथ जो कोण बनाता है वो अल्फा होता है और अल्फा यहाँ पर कितना है, यानी 90 है, ठीक। तो यहाँ पर हमें इसके स्थान पर 90 रख देना है, तो कॉस 90 का वैल्यू क्या होता है, तो ये होता है 0 होता है। उसी उसके बाद यहाँ पर एम, एम बराबर क्या होता है, कॉस बीटा होता है। तो यहाँ पर जो बीटा का वैल्यू है वो 60 अंश दिया गया है, वाई अक्ष के साथ जो कोण बनाता है वो बीटा बनाता है और उसके बाद जेड अक्ष के साथ जो कोण बनाता है वो गामा होता है, ठीक। तो यहाँ पर बीटा का वैल्यू कितना है, 60 अंश के साथ कितना कोण बना रहा है, यानी जो बीटा है वो कितना है, 60 है। तो यहाँ पर हो जाएगा कॉस 60 अंश का वैल्यू एक बटा दो होता है, ठीक। उसके बाद एन, तो यहाँ पर एन बराबर क्या होता है, एन बराबर जो होता है वो होता है कॉस गामा। तो यहाँ पर क्या होता है कॉस, और यहाँ पर इसका वैल्यू कितना है, 30 अंश, ठीक। तो यहाँ पर 30 अंश रखेंगे तो कॉस 30 अंश का वैल्यू क्या होता है, अंडर रूट तीन बटे में दो, ठीक। तो ये आपके आंसर जाएंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये आपका सवाल नंबर 2 है, यहाँ पर लिखा है उस रेखा की दिक्कोज्याएं ज्ञात कीजिए जिसके दिक् अनुपात यहाँ पर ये दिए गए हैं, ठीक। अभी मैंने आपको इसके पहले बताया था शुरू में कि दिक् कोज्या आपसे पूछ लिया जाएगा और आपको दिक् अनुपात दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि दिक्, दिक् कोज्या बताइए, ठीक। तो इसलिए मैंने यहाँ पर आपको सूत्र बताया था, ठीक। तो देखो दिक् कोज्या क्या होते हैं, एल होते हैं, एम होते हैं, एन होते हैं, यही आपके दिक् कोज्या होते हैं। अगर कोण दिया गया है तब तो आपको एल बराबर कॉस अल्फा लगा देना है। अगर आपको दिक् अनुपात दिया गया है और आपसे दिक् कोज्या पूछा जा रहा है तब आपको एल बराबर, मैंने ये जो बताया था आपको, ए बटे में यहाँ पर ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में सी स्क्वायर ये करना, ठीक। यहाँ पर जो, यहाँ पर देखो ए का वैल्यू ये है, ये बी का वैल्यू है, ये सी का वैल्यू, ठीक, ऐसे। और यहाँ पर एम बराबर क्या बताया था, बी बटे में under root A square plus B square plus में सी स्क्वायर, और एन बराबर में होता है सी बटे में under root A square plus B square plus में सी स्क्वायर होता है, ठीक। तो यहाँ पर ए का वैल्यू कितना है, 2 है, और बी का वैल्यू कितना है, माइनस का 1 है, और यहाँ पर सी का वैल्यू माइनस टू है, ठीक। तो हम लोग जब यहाँ पर रखेंगे तो यहाँ पर लिख दो दिक् कोज्या, तो ये दिक्कोज्या यानी एल बराबर हो जाएगा, आ, इसके स्थान पर रखेंगे दो, उसके बाद बटे में यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर दो का स्क्वायर करेंगे चार हो जाएगा, प्लस में एक यहाँ पर रखेंगे एक का स्क्वायर करेंगे एक हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद और यहाँ पर इसके स्थान पर हम लोग दो रखेंगे तो दो दुन्ना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा दो बटे में चार चार आठ एक नौ, ठीक, अंडर रूट नौ हो जाएगा। और ये दो बटे में और इसको बाहर निकालेंगे तो बन जाएगा तीन, ठीक, क्योंकि ये तीन का वर्ग होता है इसलिए इसको बाहर निकालेंगे तीन हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा एल, उसके बाद एम, एम कितना हो जाएगा, एम यहाँ पर हो जाएगा बी होता है, एम बराबर क्या होता है, बी होता है, तो बी के स्थान माइनस एक रखना है और बटे में यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसमें भी वही वही चीज़ हो जाएगा, ए का वैल्यू कितना है, दो दूना चार हो जाएगा, प्लस में वन हो जाएगा, प्लस में चार हो जाएगा, तो इसमें हो जाएगा माइनस एक बटा अंडर रूट नौ और ये हो जाएगा माइनस एक बटा तीन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद एन का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो एन का वैल्यू है सी, यहाँ पर एम बर एन यानी यानी कि एन बराबर क्या है, सी है, तो सी बटे में और इसमें भी वही अंडर रूट नौ आ जाएगा, ठीक। इसको बाहर निकालेंगे तो माइनस दो बटे में तीन, ठीक, और ये हो जाएगा। तो ये हमारे हो गए दिक्कोज्या एल एम एन, इनका वैल्यू क्या आ गया, दो बटा तीन माइनस एक बटा तीन और ये माइनस दो बटा तीन, ठीक। तो यही आपके आंसर जाएंगे हो जाएंगे, ठीक। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर तीन है, यहाँ पे लिखा है बिंदुओं P, यहाँ पर मतलब एक बिंदु ये है और एक बिंदु Q है, ठीक, एक बिंदु P और एक बिंदु Q, इनसे होकर जाने वाली जो रेखा है उसकी दिक्कोज्या बताना, ठीक। जैसे कि यहाँ पर ये बिंदु हमारा P हो गया, और वैसे ये वाला सूत्र मैंने नहीं बताया था आपको, ठीक, तो चलिए इसी में समझा देते हैं। देखो यहाँ पर मान लो ये बिंदु आपका यक्स वन वाई वन और ये मान लो जेड वन है, ठीक, और ये वाला जो पॉइंट है मान लो कि आ, ये वाई टू और जेड टू ऐसे पॉइंट दिया हुआ, ठीक। तो ये बिंदु यानी बिंदु P और बिंदु Q, इससे होकर जाने वाली ये जो रेखा है, अगर आपसे इस रेखा के दिक अनुपात पूछिए पूछ लिया जाए तो दिक अनुपात तो मैंने आपको बताया था कि आपको x two minus x one कर देना है और यहाँ पर y two minus y one कर देना है, z two minus z one कर देना है। लेकिन अगर आपसे इसका दिक अनुपात ना पूछे, आपसे अगर पूछ लिया जाए कि दिक्कोज्या बताइए, तब आप कैसे बताएंगे? तो देखो इसके लिए सूत्र क्या होता है, इसके लिए इसके देखो यानी कि इन दोनों के बीच के दूरी बटा में लिखना होता है बस, बाकी और वही होते हैं। देखो कैसे, यहाँ पर आपको लिखना है, इसके तो दिक्कोज्या हो जाएंगे वो ये हो जाएंगे, मतलब पहला आपका दिक्कोज्या यानी एल बराबर हो जाएगा x two minus x one और बटे में इन दोनों के बीच का दूरी, तो यानी P और Q, इन दोनों के बीच का दूरी यानी पी क्यू, ठीक। और उसके बाद m का वैल्यू जो होगा वो हो जाएगा y two minus y one बटे में इन दोनों के बीच की दूरी, ठीक, पी क्यू। इसी तरीके से n बराबर हो जाएगा z two minus z one और बटे में पी क्यू हो जाएगा, ठीक। अब पी क्यू कैसे निकालोगे, इन दोनों के बीच की दूरी क्या निकालोगे, तो देखो ऐसे आपने क्लास ग्यारह या क्लास दस में भी पढ़ा होगा, खूब पढ़ा होगा क्लास दस में निर्देशांक ज्यामिति में, वहाँ पर बीच की दूरी वाला सूत्र क्या होता है, तो P और Q, PQ जो निकालोगे तो PQ बीच की दूरी का सूत्र क्या होता है, अंडर रूट पहले लगाना है और उसके बाद यहाँ पर इन दोनों के पॉइंट में यहाँ पर क्या करना है, X two minus X one, X two minus X one करना है और इसका स्क्वायर कर देना, ठीक। इसी तरीके से आपको यहाँ पर क्या करना है, Y two minus Y one करना है, ठीक, Y two minus Y one करना है, इसका स्क्वायर कर देना, ठीक। ये बीच का दूरी ऐसा निकाला जाता है। और Z two minus Z one करना है, Z two minus Z one करना है और इसका भी स्क्वायर करके सबका यानी जोड़ देना, ठीक। तो ऐसे आप पी क्यू की वैल्यू निकालोगे, ठीक, समझ गए ना। इस तरीके से अगर दो बिंदु से होकर जाने वाली जो रेखा होती है अगर उसके दिक्कोज्या पूछ लिया जाए तो ये वाला आपको फार्मूला लगा लेना, ठीक। यानी कि पी क्यू की वैल्यू आप यहाँ ऐसे निकाल सकते हो, बीच की दूरी है, बीच की दूरी वाला सूत्र लगाकर निकालोगे और उसके बाद तो ये एल एम एन ये होते हैं आपको दिक्कोज्या होते हैं, ठीक। चलिए यहाँ पर हम लोग यहाँ पर लगाते हैं। देखो यहाँ पर ये आपका यक्स टू काम करेगा, ये वाई टू, ये जेड टू और ये X one Y one Z one, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम लोग यहाँ पर निकालेंगे दिक्कोज्या निकालेंगे, ठीक। तो यहाँ पर लिख दीजिए दिक्कोज्या निकालने जा रहे हैं, तो यहाँ पर लिख दो दिक्कोज्या, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल, एल बराबर कैसे निकालेंगे, यानी कि हम लोग माइनस वन से इसको घटाएंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा माइनस वन माइनस टू हो जाएगा, ठीक। और बटे में देखो होता ना म, मतलब कि यक्स टू में से यक्स वन घटाना है, तो यक्स टू हमारा ये हो जाएगा, यक्स वन माइनस का ये हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया और बटा में पी क्यू, तो पी क्यू का वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक। तो पी क्यू का वैल्यू हम लोग निकालेंगे कैसे, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस वन से इसको घटाना है, यानी कि माइनस वन और माइनस टू ऐसे करना है, स्क्वायर लगा देना, ठीक, प्लस में। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू में से इसको घटा देना है और इसका स्क्वायर कर देना, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा टू कितना, टू माइनस थ्री और इसका स्क्वायर हो जाएगा प्लस में, और यहाँ पर चार में से पाँच को घटा देना, स्क्वायर स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा चार माइनस पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा मतलब नीचे वाला पी क्यू, ठीक, इन दोनों के बीच का दूरी हो जाएगा। तो माइनस माइनस दो एक तीन हो जाएगा और बटे में ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आ, कितना, दो एक तीन हो जाएगा, तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा प्लस में। यहाँ पर इसमें से घटाएंगे तो एक बचेगा, तो एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही हो जाएगा प्लस में। यहाँ पर इसमें से घटाएंगे एक बचेगा, एक का स्क्वायर ये एक, एक ही हो जाएगा, ठीक। यानी कि एल बराबर वैल्यू कितना आ गया, ये आ गया माइनस तीन बटे में नीचे हो जाएगा हमारा नौ एक दस एक ग्यारह, ठीक, ये हो जाएगा अंडर रूट ग्यारह हो जाएगा, ठीक। इसी तरीके से अब हम लोग यहाँ पर क्या निकालेंगे, एम यानी कि दूसरा दिक्कोज्या निकालेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, तो ये होता है वाई टू, वाई टू यानी दो है और वाई वन यहाँ पर तीन है, ठीक। तो यानी हम लोग क्या करेंगे, टू माइनस थ्री करेंगे और बटे में नीचे यानी इन दोनों के बीच का दूरी होता है तो इन दोनों के बीच का दूरी सब में वही नीचे बटा होता है, ठीक। तो यहाँ पर कितना आ गया, ये ग्यारह, तो इसमें भी वही हो जाएगा ग्यारह, तो ये हो जाएगा, इसमें से घटाएंगे तो माइनस का एक बटा अंडर रूट ग्यारह हो जाएगा, ठीक। उसके बाद एन बराबर क्या हो जाएगा, तो एन बराबर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा मतलब चार माइनस जेड टू का काम कौन कर रहा है, चार और ये पाँच, ठीक, और बटे में जेड वन पाँच हो जाएगा, ठीक, और बटे में अंडर रूट इसमें भी ग्यारह हो जाएगा, तो इसमें भी घटाएंगे तो इसमें भी माइनस एक बटा अंडर रूट ग्यारह, ठीक। तो यानी कि हमारे जो दिक्कोज्या आ गए वो कौन से आ गए, एक आ गया माइनस तीन बटा अंडर रूट ग्यारह और दूसरा आ गया माइनस वन बटे में अंडर रूट ग्यारह और तीसरा भी माइनस वन बटे में अंडर रूट ग्यारह, ठीक। तो ये आ गया हमारे क्या आ गए, दिक कोज्या आ गए, ठीक, दिक कोज्या। और सवाल में वैसे यही पूछा था, तो आई होप आप समझ गए होंगे, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो यहाँ पर सवाल नंबर चार है, यहाँ पर लिखा दर्शाइए कि बिंदु, यहाँ पर एक बिंदु ये है, ये है और ये, ठीक, ये समरेख है, ये चीज आपको सिद्ध करना है। वैसे समरेख या समांतर वही होता है, ठीक, तो समांतर होने की कंडीशन में आपको नहीं बताया ना, चलिए आपको बता देता हूँ। देखो समांतर होने इससे पहले आपने पढ़ा था, अगर मान लो वेक्टर ए और वेक्टर बी मान लो या ए कैप मान लो, यहाँ पर ए कैप और बी कैप मान लो कि यहाँ पर जो है ए कैप मतलब इकाई सदिश, ठीक, तो यहाँ पर ए कैप और बी कैप मान लो कि ये क्या है, समांतर है, तो समांतर होने कंडीशन यहाँ पर के रख सकते हो या फिर यहाँ पर लेमडा रख सकते हो और यहाँ पर वी कैप, ऐसे ये कंडीशन होता था समांतर होने कंडीशन, तो यहीं से आप निकाल सकते हो, ठीक। यानी इसके बराबर कितना होता है, एल वन आई कैप होता है और उसके बाद और एम वन जे कैप होता है प्लस में एन वन और यहाँ पर के कैप होता है बराबर में, यहाँ पर के रख दो और यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसके स्थान पर एल टू आई कैप होता है प्लस में यहाँ पर एम टू जे कैप होता है प्लस में एन टू के कैप होता है, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एल वन आई कैप, इधर इसको कुछ नहीं करना है, ठीक, ये हो जाएगा M one J cap plus में एन वन के कैप बराबर में, यहाँ से इसको मतलब इस ब्रैकेट पूरा खोलेंगे, इसमें गुणा करेंगे, फिर इसमें गुणा करेंगे, फिर इसमें गुणा करेंगे, ठीक। तो जाएगा एल टू के आई कैप बन जाएगा और प्लस में एम टू के और ये जे कैप बन जाएगा प्लस में एन टू के और ये के कैप बन जाएगा, ठीक है। देखो आई कैप जे कैप और के कैप, इधर भी वही चीज़ है, तो हमें तुलना कर देना, ठीक। तुलना करने का मतलब होता है कि इधर आई कैप का जो गुणांक है, गुणांक का मतलब इसके आगे जो आग, आगे लिखा, ठीक, और इधर जो आई कैप का गुणांक है, इन दोनों को बराबर कर दो, बस हो गया तुलना, ठीक। और इसी तरह इसमें भी करना है, इसमें भी करना है, ठीक, समय करना है। तो यहाँ पर क्या अगर अगर तुलना करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल टू के और बराबर में हो जाएगा एल वन, ठीक। और इसी तरीके से हो जाएगा एम टू के और ये हो जाएगा एम वन के बराबर, इसी तरीके से ये हो जाएगा हमारा एन टू के और ये हो जाएगा हमारा एन वन के बराबर, ठीक। तो यहाँ से अगर हम लोग इसको भेज दें तो ये देखो गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, तो के बराबर क्या हो जाएगा, के बराबर हो जाएगा एल वन बल्टे में एल टू, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, के बराबर क्या हो जाएगा, एम वन बटे में एम टू, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर के बराबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा एन वन बटे में एन टू, ठीक। तो यहाँ पर देखो ये भी के, ये भी के, ये भी के के बराबर, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं एल वन बटे में एल टू और बराबर में एम वन बटे में, देखो सब भी के के बराबर हैं तो सबको हम इसको लिख सकते हैं एम वन बटे में एम टू प्लस में एन वन बटे में एन टू बराबर का के, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। तो ये होता है हमारा क्या, समांतर होने कंडीशन आ गया, ठीक। तो यही होता है अगर कोई समांतर है तो ये कंडीशन होता है, ठीक। तो देखो यहाँ पर हम लोग इसको ए मान लेंगे, ये बी है मान लो, ये सी है, ठीक। तो अब हम लोग अगर यहाँ पर या ए है ये बी है तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि ए तथा बी, या फिर इसको ऐसे ना लिखो, इसको ऐसे लिख दो कि रेखा ए बी के दिक अनुपात, ठीक। अगर हम लोग इन दोनों के दिक अनुपात निकालेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तो इन दोनों के दिक अनुपात जो आ जाएंगे, तो दिक अनुपात कैसे निकाला जाता है, इसको हम लोग करते हैं इसमें से इसको घटा देंगे, ठीक, यानी टू माइनस जीरो कर देंगे, उसके बाद फिर माइनस तीन और माइनस ग्यारह कर देंगे, ठीक, और उसके बाद ये आ जाएगा एक, ये होता है मतलब होता नहीं कि एक्स वन और माइनस एक्स टू, होता नहीं कि y two minus y one और x two minus x one, z two minus z one, ठीक, वही होता है। तो इसमें से इसको घटा देंगे तो माइनस वन माइनस तीन हो जाएगा, ठीक। तो यानी कि हमारे जो दिक अनुपात आ जाएंगे, ए बी के दिक अनुपात आ जाएंगे टू कामा और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस ग्यारह का नाम ग्यारह और ग्यारह में से तीन घटाएंगे कितना बचेगा, आठ तीन ग्यारह, तो आठ बचेगा और ये हो जाएगा माइनस का चार, ठीक। तो ये हो गया है इस रेखा के, रेखा ए बी के दिक अनुपात, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर आ, ये ये समझ लो कि ए है, ये बी है और इसको सी मान लो, ठीक। तो यहाँ पर देखो ए बी के हो गए, हम लोग ए बी के दिक अनुपात निकाल लिए, अब हम लोग निकालेंगे बी सी के दिक अनुपात, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, रेखा बी सी के दिक अनुपात, ठीक। तो देखो अब यहाँ पर क्या होगा, देखो अगर ये रेखा ए बी के दिक अनुपात और रेखा बी सी के दिक अनुपात, इन दोनों रेखा के अगर यानी कि जो यहाँ पर दिक अनुपात हैं अगर ये समानुपाती हैं तो इसका मतलब कि ये समरेख हैं, समरेख मतलब समांतर हैं, ठीक।
तो यहाँ पर रेखा बी सी क्या हो जाएंगे दिक अनुपात, तो यहाँ पर ये हो जाएगा चार माइनस टू, चार माइनस टू और ये हो जाएगा पाँच और माइनस तीन हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस पाँच, ठीक, और माइनस एक, ठीक, ये हो जाएगा माइनस का एक। तो ये इसमें से इसको घटाएंगे दो बचेगा और ये माइनस माइनस प्लस पाँच तीन आठ हो जाएगा और कामा यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस पाँच और माइनस माइनस प्लस, तो पाँच में से एक घटाएंगे तो माइनस चार बचेगा, ठीक। तो यहाँ पर अब अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर हम लोग इसको आप समीकरण दो मान सकते हो और यहाँ इसको आप समीकरण फर्स्ट मान सकते हो। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो कि समीकरण पहले तथा समीकरण दूसरे से, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इन दोनों यानी रेखा बीसी और रेखा जो ए बी आया है, इन दोनों के जो दिक अनुपात हैं, इन दोनों का अगर हम लोग समानुपाती निकालें तो ये हो जाएगा इनका समानुपाती, ठीक, बराबर में आठ बटे आठ हो जाएगा और माइनस चार बटे माइनस चार हो जाएगा, ठीक। अगर हम दो, हाँ, अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो इन दोनों के जो समान यानी कि जो दिक अनुपात हैं ये समानुपाती हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो रेखाएं हमारे रेखाएं, इसलिए रेखाएं ए बी तथा जो बी सी है ये क्या है, समांतर है, ठीक, क्योंकि इनके दिक अनुपात क्या है, समानुपाती हैं। अतः हम बोल सकते हैं, अतः यहाँ पर जो बिंदु हमारे ए बी तथा सी हैं ये समरेख होंगे, ठीक, ये भी समरेख हैं, क्योंकि इन्हीं बिंदुओं से तो ये ए बी रेखा बना था और बी सी बना था, ठीक। और अगर ये समांतर हैं तो फिर जो यहाँ पर बिंदु ए बी सी हैं ये भी समरेख होंगे। आई होप आप समझ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट होता है आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक। तो चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो यहाँ पर आपका सवाल नंबर पाँच है, यहाँ पर लिखा है यदि बिंदु, यहाँ पर ये तीन बिंदु दिए गए हैं और यहाँ पर बोल दिया गया है कि यदि ये समरेख हैं, ठीक, अगर ये समरेख हैं तो ए का मान ज्ञात करना है, ठीक। यहाँ पर ये जो ए है इसका मान ज्ञात करना है। देखो यहाँ पर आपको ये सिद्ध नहीं करना कि समरेख हैं, यहाँ पर सवाल खुद बोल दिया कि ये समरेख हैं, आपको सिद्ध नहीं करना है। यहाँ पर वो खुद बोल दिए हैं कि समरेख हैं तो आपको ए का मान ज्ञात करना है, ठीक। तो अगर यहाँ पर समरेख है तो इन यानी कि यहाँ पर देखो इसको ए मान लो, ये ए का बिंदु है, ये बी बिंदु है और ये सी बिंदु है, ठीक। तो अगर हम लोग यहाँ से रेखा क्या बन जाएगा, एक रेखा ए बी बन जाएगा, एक रेखा बी सी बन जाएगा। तो अगर, अगर यानी कि समरेख है तो यहाँ पर जो ए बी रेखा है और बी सी रेखा है, इन दोनों का जो दिक अनुपात है वो क्या होंगे, समानुपाती होंगे। यानी कि देखो अगर हम लोग यहाँ पर निकालें तो यहाँ पर निकाल सकते हैं, यहाँ पर इसको हम बोल सकते हैं कि ए और यहाँ पर आठ कामा सात और ये ए हो जाएगा और ये बी बराबर हो जाएगा यहाँ पर पाँच दो और ये हो जाएगा और ये सी बराबर हो जाएगा यहाँ पर छः माइनस वन और दो हो जाएगा, ठीक। तो अगर हम लोग यहाँ से देखें तो रेखा ए बी के दिक अनुपात, ठीक, तो यहाँ पर इनके दिक अनुपात कितने हो जाएंगे, तो यहाँ से अगर हम लोग दिक अनुपात निकालें तो ये हो जाएगा पाँच माइनस आठ, पाँच माइनस आठ और उसके बाद क्या हो जाएगा दो और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस सात, ठीक, और उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा कामा और ये हो जाएगा चार माइनस वन, ठीक, तो चार माइनस ए हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा यहाँ पर इसमें से घटाएंगे तो माइनस का तीन आ जाएगा, ये सात दो नौ हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा चार माइनस का ए हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गए और यहाँ पर इसी तरीके से हो जाएगा रेखा बी सी के, बी सी के दिक अनुपात, ठीक, तो इसके दिक अनुपात क्या हो जाएंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा छः में से पाँच घटाएंगे तो ये हो जाएगा छः माइनस पाँच और कामा ये हो जाएगा माइनस वन और माइनस टू और उसके बाद हो जाएगा दो माइनस चार हो जाएगा, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, ये इसमें से घटाएंगे एक बचेगा और ये हो जाएगा माइनस का तीन हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस का दो हो जाएगा, ठीक। अब अगर यानी कि ये समरेख हैं तो इन दोनों के जो दिक अनुपात है इनका समानुपात यानी कि इन दोनों का यानी कि मतलब ये दोनों मतलब आनुपातिक है, ठीक, ये कह सकते हो। तो चूंकि यहाँ पर बिंदु क्या है, ये क्या है, बिंदु समरेख है। अगर ये समरेख हैं इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा तीन बटा एक हो जाएगा और बराबर का हो जाएगा नौ बटा माइनस तीन हो जाएगा, बराबर का चार माइनस का ए बटे में ये हो जाएगा माइनस के दो, ठीक, मतलब ये इसके बटे में हो जाएगा, इसके बटे में हो जाएगा, इसके बटे में हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा तीन त्रिक का नौ, ठीक, तो ये भी माइनस में है, ठीक। तो यहाँ पर देखो यानी कि इसको हम इसके बराबर लिख सकते हैं, तो यहाँ पर लिख देंगे माइनस तीन बराबर चार माइनस ए बटे में माइनस दो। इसको तिर्यक गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस तीन दूना छः हो जाएगा, बराबर में हो जाएगा चार माइनस ए हो जाएगा, ठीक। तो हम ऐसा करते हैं ना, यहाँ पर इस ए को इधर भेज देंगे तो प्लस में हो जाएगा, इस छः को इधर भेज देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा, यहाँ पर ए ये इधर इसको भेज देंगे तो प्लस में हो जाएगा, इसको छः इधर भेज देंगे तो चार माइनस छः हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर जो ए बराबर आ जाएगा, इसमें से घटाएंगे तो माइनस का दो आ जाएगा, ठीक। तो यानी कि ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस का दो हो जाएगा, ठीक। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं।
तो देखो यहाँ पर हमारा सवाल नंबर छः है, इसको थोड़ा सा जल्दी जल्दी आप लगाने की कोशिश करते हैं, ठीक, ताकि यहाँ पर जल्दी से वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो पाए, ठीक। तो यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिखा है कि उस त्रिभुज की भुजाओं की दिक को दिक्कोज्याएं ज्ञात कीजिए, ठीक। आपको दिक्कोज्या ज्ञात करना है, त्रिभुज की जितने भी भुजाएं होते हैं, तीन भुजाएं होते हैं, तीनों ज्ञात करना है, ठीक। तो तीनों भुजाओं की यानी दिक्कोज्या निकालना है जिसके शीर्ष यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक। तो यहाँ पर ये ऐसे आप समझ सकते हो, ठीक। तो ये हमारा बिंदु क्या होता है, इसको ए मान लो, ये बी मान लो, ये सी मान लो, ठीक। तो हमें क्या निकालना है, ए बी, एक तो ये भुजा हो जाएगा बिंदु ए और ये बिंदु बी और ये जो दिए गए ना ये बिंदु दिए गए हैं, ये बिंदु सी दिए गए हैं, ठीक। तो यहाँ पर कहने के देखो एक ए और बी इन दोनों रेखा से होकर वाली ये यानी कि ये जो रेखा है इन दोनों पॉइंट से जो बन रहा है इसकी दिक्कोज्या निकालना है, फिर हमें बी सी की दिक्कोज्या निकालना है, फिर ये जो यानी कि सी ए बना है या ए सी बना है इसकी दिक्कोज्या निकालना है, ठीक। तो यहाँ पर तीनों भुजाओं के हमें दिक्कोज्या निकालना है या तीनों रेखाओं के हमें दिक्कोज्या निकालना है, ठीक। तो अगर हम लोग यहाँ पर निकालेंगे रेखा ए बी के दिक, या यहाँ पर लिखेंगे रेखा मतलब कि को यहाँ पर हम लोग ऐसे लिखेंगे, यहाँ पर ये बिंदु ए है और ये बिंदु बी है, ठीक। तो हम लोग ऐसे लिख देंगे ना, ऐसे लिखेंगे बिंदु बिंदु ए तथा बी है ना, इससे होकर जा रहा है ना, बिंदु ए और बी से होकर, बिंदु ए और बी से होकर और जाने वाली रेखा की दिक्कोज्या, रेखा की दिक्कोज्या, ठीक। तो दो बिंदुओं से होकर जाने वाली, मतलब कि इन दोनों बिंदु से होकर जाने वाली रेखा की जो दिक्कोज्या होती है, अभी मैंने आपको बताया था क्या होता है, x two minus x one और बटे में इन दोनों के बीच की दूरी यानी ए बी हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा और y two minus y one बटे में ए बी और एक क्या होता है z two minus z one बटे में ए बी होता है, ठीक। ये होते हैं दिक्कोज्या। तो यहाँ पर देखो आ, ये हमारा ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक। तो अगर हम लोग यहाँ पर ये फिर हमारा क्या हो जाएगा, मतलब ये ए ये बी है, तो यहाँ पर इसमें से इसको घटाएंगे तो ये हमारा एक्स टू और ये वाई टू, ये यानी कि ये जेड टू, ये एक्स वन वाई वन और ये जेड वन हो जाएगा, ठीक। तो यानी कि ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस वन और माइनस तीन और बटे में यहाँ पर ए बी। तो ए बी अगर हम लोग यहाँ पर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस वन माइनस तीन का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में यहाँ पर एक में से पाँच घटाएंगे तो एक में से पाँच घटाएंगे इसका स्क्वायर कर देंगे प्लस में यहाँ पर दो में से चार तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस माइनस प्लस इसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। तो यानी कि ये हो जाएगा हमारा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस माइनस तीन एक चार हो जाएगा और बटे में यहाँ पर हो जाएगा चार चार चौक सोलह हो जाएगा प्लस में यहाँ पर भी हो जाएगा चार चौक सोलह और यहाँ पर भी हो जाएगा चार दो छः और छत्तीस हो जाएगा, ठीक। तो इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो माइनस चार बटे में इसमें आ, ये कितना हो जाएगा, छः छः अठारह की आठ हो जाएगा, हासिल एक हो जाएगा और तीन तीन एक चार, चार एक पाँच हो जाएगा, ठीक। अंडर रूट अट्ठावन आ जाएगा, ठीक। सॉरी एक हासिल भी है तो यहाँ पर अड़सठ हो जाएगा, ठीक। तो ये आ गया अड़सठ और इसके बाद यहाँ पर निकालेंगे हम लोग, क्या निकालेंगे, वाई टू। तो वाई टू हमारे पास एक है और वाई वन पाँच है, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा माइनस एक माइनस एक हो जाएगा, माइनस पाँच जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा और उसके बाद बटे में नीचे कितना आ गया, अड़सठ आ गया। और इसके बाद दूसरा यहाँ पर कितना है, ये है दो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो हो जाएगा दो प्लस में चार बटे में अंडर रूट अड़सठ हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का छः और बटे में अड़सठ हो जाएगा और ये एक दूसरा हो जाएगा छः बटे में अंडर रूट अड़सठ हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गए हमारे दिक् कोज्या, ठीक। तो इसके हो गए दिक् कोज्या। अब यहाँ पर अड़सठ का गुणनखंड कर सकते हो, तो यहाँ पर हो जाएगा तीन और ये हो जाएगा चार हो जाएगा, इसको करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह हो जाएगा। देखो जिसका जोड़ा बन जाए उसको बाहर निकाल दो, तो यहाँ पर दो अंडर रूट सत्रह ऐसे भी लिख सकते हो, कि, किसको अड़सठ रूट अड़सठ मतलब कि अंडर रूट अड़सठ को लिख सकते हो, ठीक है ऐसे। तो यहाँ पर अगर हम लोग लिख देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा चार बटे में टू अंडर रूट सत्रह हो जाएगा और इसको लिख सकते हो छः बटे में टू अंडर रूट सत्रह और इसको भी लिख सकते हो टू अंडर रूट सत्रह, दो एक नाम दो तो त्याही छः, दो एक नाम दो तो त्याही छः और चार दो दुन्ना चार, ठीक। तो ये हो जाएगा माइनस दो बटे में अंडर रूट सत्रह और इसके बाद तीन बटे में अंडर रूट यहाँ पर सत्रह, ठीक, माइनस में, और ये हो जाएगा तीन बटे में अंडर रूट सत्रह, ठीक। तो ये हो जाएंगे दिक्कोज्या, किसके, ए और बी से होकर जाने वाली जो रेखा है इसके दिक्कोज्या हो जाएंगे, ठीक। इसी तरीके से हम लोग निकालेंगे बिंदु बी और बिंदु सी से होकर जाने वाली जो रेखा है इसकी दिक्कोज्या निकालेंगे, ठीक। तो देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो और उसके बाद सॉरी ये कहाँ पर गलत हो गया, ये आपका दो आ रहा, ठीक। तो इसको देखते हैं और ये एक, अच्छा एक में से पाँच घटाना है, तो यहाँ पर एक में से पाँच घटाना है, ये प्लस का है, तो इसमें से घटाएंगे तो यहाँ पर माइनस का चार आ जाएगा, ठीक। तो ये चार बना दो, इसको छः नहीं है चार बना दो, तो चार बना देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा और ये दो हो जाएगा, ठीक। उसके बाद अब हम लोग यहाँ पर निकालेंगे बिंदु बी तथा सी से होकर, सी से होकर जाने वाली, जाने वाली रेखा के दिक्कोज्या, ठीक, दिक्कोज्या। तो यहाँ पर इसके दिक्कोज्या क्या हो जाएंगे, तो यहाँ पर बी जो हमारा है माइनस वन, वन और टू है, और यहाँ पर जो सी है माइनस पाँच है, माइनस पाँच है, माइनस दो है, ठीक। तो अब यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर BC निकाल लेते हैं इन दोनों के बीच की दूरी। तो BC कितना हो जाएगा, तो यह हो जाएगा माइनस पाँच हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस में, और ये हो जाएगा माइनस पाँच और माइनस वन का स्क्वायर और प्लस में ये हो जाएगा माइनस टू और ये हो जाएगा माइनस टू का स्क्वायर, ठीक। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, इसमें से घटाएंगे चार बचेगा, तो यानी चार चौक सोलह हो जाएगा, इसमें हो जाएगा छः, छः छः छत्तीस हो जाएगा, और ये दो दूना चार, आ, तो दो चार चौक सोलह हो जाएगा, ठीक। तो देखो यहाँ पर ये आपका बीसी हो जाएगा, मतलब इसको भी जोड़ लेंगे, यहाँ पर अड़सठ हो जाएगा और इस अड़सठ को हम लिख सकते हैं दो अंडर रूट सत्रह, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा, हम लोग अगर निकालेंगे दिक् कोज्या, ठीक, तो दिक् कोज्या, तो यहाँ पर दिक् कोज्या कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, इसमें से इसको घटाएंगे तो माइनस पाँच माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और बटे में अड़सठ हो जाएगा, ठीक। आ, तो अड़सठ को ये लिखना है, ठीक, इसको लिखना है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस पाँच और ये हो जाएगा माइनस का एक और बटे में यहाँ पर टू अंडर रूट सत्रह, ठीक। और उसके बाद हो जाएगा माइनस टू और उसके बाद माइनस का टू हो जाएगा, ठीक, बटे में टू अंडर रूट सत्रह, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, देखो इसमें से इसको घटाएंगे तो माइनस का चार बटेगा बचेगा और ये हो जाएगा, और इसके बाद में ये हो जाएगा माइनस का छः बटे में दो और ये हो जाएगा अंडर रूट, और यहाँ पर हो जाएगा चार बटे में टू अंडर रूट सत्रह, ठीक। इसको इसको काटेंगे दो हो जाएगा, इसको इससे काटेंगे तीन हो जाएगा, इसको इससे काटेंगे दो बचेगा, ठीक। तो यानी कि ये हो गया हमारा माइनस दो बटे में अंडर रूट सत्रह और ये हो जाएगा माइनस तीन बटे में अंडर रूट सत्रह और ये हो जाएगा माइनस दो बटे में अंडर रूट सत्रह हो जाएगा, ठीक। तो अब हम लोग यहाँ पर निकालेंगे ए सी, मतलब निकालेंगे बिंदु ए तथा सी से होकर जाने वाली होकर जाने वाली रेखा के दिक्कोज्या, ठीक। तो इसके दिक्कोज्या कितने हो जाएंगे, दिक्कोज्या, तो यहाँ पर इसके दिक्कोज्या क्या हो जाएंगे, देखो ए ए हमारे पास यहाँ पर जो है वो क्या है, तीन है, पाँच है, माइनस चार है, और उसके बाद जो सी है माइनस पाँच है, माइनस पाँच है, माइनस दो है, ठीक। तो ये है। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर एसी निकाल लेते हैं, ठीक। तो एसी निकालेंगे तो यहाँ पर जाएगा माइनस पाँच माइनस तीन हो जाएगा, ठीक, इसका स्क्वायर, और प्लस में यहाँ पर जाएगा माइनस पाँच माइनस पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर जाएगा माइनस दो और माइनस माइनस प्लस ये चार हो जाएगा, ठीक, इसका स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर आठ हो जाएगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ हो जाएगा, प्लस में दस हो जाएगा, दस धाम में सौ हो जाएगा, प्लस में ये इसमें घटाएंगे दो बचेगा, दो दूना चार हो जाएगा, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा हमारा चौंसठ एक सौ अड़सठ हो जाएगा, ठीक। अब एक सौ अड़सठ को क्या लिख सकते हो, एक सौ अड़सठ दो लिखोगे, आठ लिखोगे, चार लिखोगे, दो लिखोगे, चार लिखोगे, दो लिखोगे, और यानी इसको हम लिख सकते हैं कितना, इसको हम लिख सकते हैं दो अंडर रूट बयालीस लिख सकते हैं, ठीक, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि इसका जोड़ा बन गया, इसका नहीं बनना, ठीक।
अब यहाँ पर हम लोग निकालेंगे दिक्कोज्या, ठीक। तो दिक्कोज्या, तो यहाँ पर दिक्कोज्या क्या हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस पाँच और माइनस तीन हो जाएगा और बटे में कितना हो जाएगा टू अंडर रूट बयालीस। और उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा दूसरा माइनस पाँच और माइनस पाँच हो जाएगा बटे में टू अंडर रूट बयालीस और इसके बाद माइनस दो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा चार बटे में दो अंडर रूट बयालीस, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस का आठ बटे में टू अंडर रूट बयालीस और उसके बाद ये हो जाएगा माइनस का दस हो जाएगा और बटे में टू अंडर रूट बयालीस हो जाएगा, ठीक। और ये हो जाएगा इसमें से घटाएंगे तो दो बचेगा और ये हो जाएगा टू अंडर रूट बयालीस, तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, इसको काटेंगे पाँच बचेगा, इसको काटेंगे चार बचेगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस चार बटे में अंडर रूट बयालीस और ये हो जाएगा माइनस पाँच बटे में अंडर रूट बयालीस, ठीक, अंडर रूट बयालीस और ये हो जाएगा एक बटे में अंडर रूट बयालीस हो जाएगा, ठीक। तो ये आपके पूरे दिक्कोज्या हो जाएंगे, ठीक। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो देखो वैसे इस प्रश्नावली में कुल दस सवाल हैं और जिनमें से हम लोगों ने छः सवाल पढ़ लिए हैं। अब इसके बाद सवाल नंबर सात, आठ, नौ, दस, ठीक। तो ये जो चार सवाल बचे हैं ये आपको हम अगले वीडियो में बता देंगे। I hope आप समझ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। इसके अलावा भी आप हमें डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, तो वहाँ पर जाना, सर्च करना topic knowledge, तो आपको वहाँ पर मेरे चैनल का आईडी मिल जाएगा। वहाँ पर आप में से जिन्होंने भी अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जाकर इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। और अगर आपको वहाँ पर कोई भी डाउट होता है, कुछ भी पूछना होता है, कुछ भी कहना होता है, तो वहाँ पर आप डायरेक्ट मैसेज हमें कर सकते हैं। या फिर दूसरा तरीका है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी हमें बता सकते हैं, ठीक। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ठीक। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इस तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें। सो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see again in next video.